काल परिश्रम से लाभ का आनंद उठाए जीवन का। जिंदगी के किरदार को ऐसे निभाओ कि पर्दा गिरने के बाद भी तालियां बजती रहे। वृषभ राशि के जातक कलाकार होते हैं। कला को पसंद करने वाले, जीवन का आनंद लेने वाले, अत्यंत सकारात्मक व्यक्तित्व वृषभ राशि के होते हैं। नमस्कार, मैं astroguruma डॉक्टर ज्योति जोशी आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम February 2024 महीने के राशि भविष्य को समझ रहे हैं। उसमें आज हम वृषभ राशि के जातकों के लिए यह महीना कैसा रहेगा, इस पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। विभिन्न दृष्टिकोण से इस महीने के ग्रह स्थिति का हम शास्त्रोक्त विश्लेषण करने वाले हैं। साथ ही वीडियो के अंत में आपको मैं इस महीने करने वाला विशेष उपाय बताने वाली हूँ, इसीलिए वीडियो को अंत तक देखना न भूलें। एक और महत्वपूर्ण बात है कि हम विभिन्न दृष्टियों से यह महीना आपके लिए कैसा रहेगा, यह सदैव बड़े विस्तार से बताते हैं। उस अनुसार इस महीने आपका अनुभव क्या रहा, यह आप हमें कमेंट द्वारा हम तक पहुंचा सकते हैं, ताकि हमारे इस मार्गदर्शन का आपको लाभ हो रहा है, यह बात हम तक पहुंच सके। व्यक्तित्व की दृष्टि से जब हम विचार करते हैं तब राशि स्वामी की स्थिति महत्वपूर्ण होती है। वृषभ राशि के स्वामी शुक्रदेव 12 फरवरी तक अष्टम स्थान में अर्थात शत्रु की राशि में विराजमान है। उसके बाद वे भाग्य स्थान में जाकर आपके भाग्य को समृद्ध करने वाले हैं। 12 फरवरी तक भले ही संघर्ष रहेगा, लेकिन आप राशि आपके राशि स्वामी की एक विशेषता है कि वे राक्षसों के गुरु हैं। वामन अवतार में जब बलि राजा दान के देने के लिए निकलता है, तब शुक्रदेव छोटा सा रूप लेकर पानी के झारी में बैठ जाते हैं। उसके बाद आगे क्या होता है वह कथा आप सभी को पता है। फिर भी यह कहने का उद्देश्य है कि अपने शिष्य का नुकसान न हो, यह उनके स्वभाव का एक भाग है। अपने शिष्य का नुकसान ना हो, इसलिए राक्षसों के गुरु शुक्राचार्य सदैव प्रयत्नरत रहते हैं, इसलिए वह आपके व्यक्तित्व का एक भाग होता है। धन परिवार वाणी की दृष्टि से विचार करें तो वृषभ राशि के लिए बुधदेव की स्थिति महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि वे आपके धनेश है। बुधदेव प्रारंभ में धनु राशि में विराजमान है और 1 फरवरी को आपके भाग्य स्थान में जाएंगे। साथ ही 20 तारीख को पुनश्च राशि परिवर्तन कर वे आपके कर्म स्थान में प्रवेश करेंगे। बुधदेव धनेश के साथ आपके पंचमेश भी है। उस अनुसार पंचमेश पंचम के पंचम स्थान में जाने वाले हैं। परिणाम स्वरूप धन प्राप्ति के कई योग आपके लिए निर्माण होंगे।
परिवार में विभिन्न प्रकार के शुभ कार्यक्रमों का आयोजन हो। पारिवारिक वातावरण प्रसन्नता का रहेगा। आपका व्यवसाय या कार्य यदि भाषण कला, लेखन कला से संबंधित हो तो इस काल में आप विशेष सफलता प्राप्त करने वाले हैं। संक्षेप में इन सभी दृष्टियों से यह महीना आपके लिए सकारात्मक रहेगा, इसलिए इस काल का पूरा उपयोग करें। पराक्रम एवं परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो वृषभ राशि के जातक मूल रूप से परिश्रमी होते हैं, लेकिन इस महीने के पहले पखवाड़े में आप परिश्रम करने में आलस करेंगे। काम करने की अपेक्षा उसे टालने का प्रयास करेंगे, अर्थात यह स्थिति केवल प्रथम पखवाड़े में रहेगी, क्योंकि दूसरे पखवाड़े में आप पुनश्च अपने मूल स्वभाव के अनुसार परिश्रम करते हुए सफलता प्राप्त करेंगे। प्रथम पखवाड़े में संभावना है कि आज का काम कल, कल का काम परसों करे, यह आपकी भूमिका रहेगी। लेकिन दूसरे पखवाड़े से आप आज का काम आज करने का प्रयास करेंगे, वही आपके लिए उचित है। इस बात को मुख्य रूप से ध्यान में लें। वास्तु, वाहन, भूमि, सुख शांति की दृष्टि से विचार करें तो वृषभ जातकों के लिए इस महीने का दूसरा पखवाड़ा अत्यंत शुभ कहा जा सकता है, क्योंकि दूसरे पखवाड़े में आपके लिए वास्तु वाहन के अत्यंत सुंदर योग निर्माण होंगे। घर की सुख शांति बनी रहेगी। कुल मिलाकर अत्यंत सकारात्मक काल आपको प्राप्त होगा। इसलिए यदि वास्तु वाहन की दृष्टि से आपकी कोई योजना हो तो उसे महीने के दूसरे पखवाड़े में कार्यान्वित करें, यह सलाह दी जाती है। शिक्षा, संतति, प्रणय की दृष्टि से विचार करें तो वृषभ जातकों के लिए यह महीना अत्यंत सकारात्मक कहा जा सकता है। उसमें भी जो जातक आर्किटेक्ट या अकाउंट क्षेत्र में पढ़ाई कर रहे हैं, उन्हें सफलता के कई अवसर प्राप्त होंगे। फार्मेसी और इंजीनियरिंग के विद्यार्थियों को इस काल में थोड़ा अधिक अध्ययन करना पड़ेगा, तभी अपेक्षित सफलता प्राप्त होगी। लेकिन अन्य सभी विद्यार्थियों के लिए यह काल सकारात्मक एवं सफलता का रहेगा, इसलिए इस काल का सदुपयोग करें, क्योंकि पढ़ाई में जो प्रगति होती है वह दीर्घकालीन लाभ प्रदान करती है। इस बात को मुख्य रूप से ध्यान में लेना चाहिए। संतति से कुछ समस्या निर्माण होना यह प्रश्न निर्माण निर्माण हो सकता है। अप्रत्याशित रूप से संतति आपकी बातों को नज़रअंदाज कर कुछ अलग निर्णय लेने को कहेगी या वैसे बर्ताव करेगी, जिससे आपको परेशानी हो सकती है। साथ ही प्रेम के संदर्भ में आपको थोड़ा सावधान रहने की सलाह दी जाती है, क्योंकि आपके साथ धोखा होने के योग निर्माण हुए हैं, इसलिए उस दृष्टि से आप सावधान रहे, यह सलाह दी जाती है।
स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी शत्रुओं की दृष्टि से विचार करें तो शुक्रदेव अर्थात आपके राशि स्वामी अष्टम स्थान में शत्रु राशि में विराजमान है। उसी समय अष्टमेश आपके व्यय स्थान में विराजमान है, जिस कारण स्वास्थ्य संबंधित कुछ समस्या निर्माण होना, उसके लिए खर्चा होना, उसी समय अचानक अप्रत्याशित रूप से शुभ अवसर प्राप्त होना, ऐसी दो एक दूसरे के विरुद्ध चीजें आपके साथ हो सकती है। इस बात को पहले से ही ध्यान में लेकर वैसी मानसिकता बना ले और अपना ध्यान रखे, यह सलाह आपको दी जाती है। नौकरी एवं व्यवसाय की दृष्टि से विचार करें तो वृषभ जातकों को इन दोनों मोर्चों पर बाधाएं, परेशानी और संघर्ष का सामना करना पड़ेगा। लेकिन महीने के अंत में जब आप पीछे मुड़कर देखेंगे तब आपके ध्यान में आएगा कि इन सभी बाधाओं को पार करते हुए आपने उन्नति की है। इसलिए बाधा, परेशानी, संघर्ष से भयभीत होकर पीछे ना रुके, उसका सामना करते हुए आगे बढ़ते रहे, यह सलाह आपको दी जाती है, वही आपके लिए उचित रहेगा। भाग्य एवं शुभ संकेत की दृष्टि से विचार करें तो वृषभ जातकों के लिए इस महीने कई शुभ संकेत निर्माण हुए हैं। उसमें मुख्य रूप से कहा जाए तो आपके भाग्य स्थान में चतुर्थेश आए हैं, उसी समय आपके भाग्येश कर्म स्थान में विराजमान है, अर्थात त्रिकोण का स्वामी केंद्र स्थान में गया है, जिस कारण वहाँ राजयोग निर्माण हुआ है। साथ ही शनि देव द्वारा आपके लिए शश राजयोग निर्माण हुआ है। शुभ संकेतों में सबसे बड़ा शुभ संकेत है कि राहु देव आपके लाभ स्थान में विराजमान है। ज्योतिष नियमों के अनुसार लाभ स्थान में विराजमान पाप ग्रह शुभ फल प्रदान करने के लिए बाध्य होता है। विभिन्न पद्धतियों से, विभिन्न मार्गों से अवसर निर्माण करना, यह इस महीने शनिदेव आपकी आपके लिए जिम्मेदारी रहेगी, ऐसा हम कह सकते हैं। ऐसे कई शुभ योग आपके लिए निर्माण हुए हैं, उसके शुभ परिणाम आपको प्राप्त होंगे, इसलिए इस काल का सदुपयोग। कर्म की दृष्टि से विचार करें तो वृषभ राशि के लिए कर्मेश शनिदेव होते हैं, जो इस काल में आपके कर्म स्थान में विराजमान है, जिसे हम अत्यंत शुभ स्थिति कह सकते हैं। उसमें शनिदेव मूल रूप से कर्म स्थान के कारक माने जाते हैं। वे आपके कुंडली के लिए केंद्र त्रिकोण स्थान के स्वामी होकर कर्म स्थान में विराजमान है। उन्होंने आपके लिए राजयोग का निर्माण किया है, जिस कारण कितनी भी विपरीत स्थिति हो, बाधा संघर्ष हो, लेकिन आप कर्म करते रहेंगे, उससे आपको उचित लाभ प्राप्त होगा।
लाभ की दृष्टि से विचार करें तो आपके लाभ स्थान में राहु ग्रह आया हुआ है, जो आपको बड़ा लाभ देगा, लेकिन उसी समय आपके लाभेश व्यय स्थान में विराजमान है, जिस कारण लाभ की तुलना में थोड़ा खर्च शुरू रहेगा। कुल मिलाकर आपका मार्गक्रमण उन्नति की ओर शुरू रहेगा, इसलिए इस काल का पूरा उपयोग करें। व्यय एवं परदेश गमन की दृष्टि से विचार करें तो स्वास्थ्य संबंधित कुछ समस्या निर्माण होना, हॉस्पिटल पर खर्च होना, पढ़ाई पर खर्च होना, ऐसे विभिन्न पद्धतियों से खर्च के कई योग आपके लिए निर्माण होंगे। उनमें से कुछ योग अप्रत्याशित रूप से निर्माण हो सकते हैं। इस बात को ध्यान में लेते हुए आप मानसिकता बना ले, उस अनुसार अगली योजना बनाए, यह सलाह दी जाती है। हर सुबह एक नया दिन प्रकट होता है, उसके बाद रात होती है, अर्थात दिन के बाद रात और रात के बाद दिन। यह प्रकृति का चक्र है। यह चक्र मनुष्य जीवन पर भी लागू होता है। फलस्वरूप हर दिन हर किसी के लिए एक जैसा या समान नहीं होता। कुछ दिन शुभ, कुछ अशुभ या तनावपूर्ण होते हैं। उस दृष्टि से वृषभ राशि के लिए आठ, सत्रह और छब्बीस यह दिन शुभ रहेंगे। साथ ही छः, पंद्रह और तेईस यह दिन अशुभ, तनावपूर्ण तथा संघर्ष से भरे रहेंगे। इसी को ध्यान में रखते हुए इस महीने कार्यों की योजना बनाइए। उपायों की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष में अत्यंत छोटे-छोटे लेकिन बड़ा परिणाम करने वाले उपाय बताए गए हैं। अशुभ चीजों की अशुभता कम करने का, शुभ चीजों की शुभता बढ़ाने का उनमें सामर्थ्य होता है। उस अनुसार जनवरी महीने के उपायों का विचार करें तो वृषभ राशि के लिए उपाय सूचित किया जाता है कि आप सफेद वस्त्र, चावल, घी, शक्कर जैसी वस्तुएं कि किसी कन्या को दान करें। इस उपाय से कुंडली का शुक्र बलवान होता है, इसलिए यह उपाय अवश्य करने चाहिए, उसके शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। इस प्रकार February 2024 यह महीना वृषभ जातकों के लिए कैसा रहेगा, यह समझने के लिए इतनी जानकारी पर्याप्त है। हम यही रुकते हैं। अगले भाग में हम अगले राशि के लिए यह महीना कैसा रहेगा, यह समझने के लिए पुनश्च अवश्य मिलेंगे। यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो उसे लाइक एवं सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट बॉक्स में हर हर ज्योतिष घर घर ज्योतिष लिखना ना भूलें। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।